मुझें आपका स्वागत है आज हम खीरे का रहता बनाएंगे खीरे थो हमारे पेट को बहुत थंड़क देता है दशी हमारे पेट को बहुत थंड़क देता है इसलिए कि मैंने खीरे हम इसको करेंगे ये मैंने दही, लिया हुआ है, इस तरह से हम खीरा को क्ट करेंगे और इस तरह को करेंगे जिस से की कड़्वाहाथ हमोजाए इस तरह से रगणने से ये फेना-फेना सा है यह कड़वा कड़वा सा इसको इस तरह से कट कर दीजे इस तरह से अब आफ इसको छील लेंगे इस तरह से हाँ फ्रत को इंची लिया है आफ टैन दालने मिलिए धनिया ली हुई यह थोड़ा सा पोदीना लिया हुआ इनको भी क 몇 जेंब इमंगा निया ऐसे मेनी मिर्ची इसको मघंद कर लिये अब खिर परसे करें थे कि अई इसकते हैं कि हिसे फ respons नेंगे इस बनाटी छेलिया है और दहीआ kuo हम इस पराख से दही छेंगे मैंने इसमें आधा कप पानी राला हुआ है कि अधर अच्छे से फिट गया अब इसमें हम हीड़ा डाल देंगे जो मैंने ग्रेट किया हुआ था अग कर देर अधरा चुछ यह पूद्रीना जो मैंने कटकर कर रख रखा तह भी हम इसमें डाल ने जो हीड़ा अधनिया डालेंगे ना चम्माश मिर्ची पौर्डर डालेंगे अधा अधा चम्माश दन्या पौर्डर डालेंगे सब्सक्राइण लाहज Mill लागे लें एक चमश नमक डालेंगे सफेर नमक एडिये आवरे चमश हम काला नमक डालें नमक आप अपनी स्वाधन स्वाध डाल सकते हैं कम ज्यादा अब हम रहते का तणका बनाएगे गैस को आउन कर दिया है, मैंने एक इसमें चमचा रखा हुआ है इसमें हम थोड़ा सा टेल डालेंगे, सरसो का टेल है यह तेल अच्छे से गरान हो गया, इसमें हम जीला डालेंगे एक चमबच इसमें हम लाई डालेंगे ताउन का टाटालेंगे, सर्था का टार्का बनका तैयार हो गया, आब इसमें डाल देंगे एक चमच इसमें भुना हुआ जीरा डाल देंगे इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे, ने से खीड़े में तढका लग गया है हुई है देखे रहते में हुई हैं खाल ondus a अलग कित न अच्छा लग कि अच्छा है है ज़ी मैंने सारी ठनी ठनी चीजें डाले हुई हैं इसमें पोदीना में पड़ा हुआ है खीरा है सभी चीजें अच्छी है अब हमसे एक बॉल में निकाल लेंगे यह देखे कितना अच्छा लग रहा है कि एक रहता है परा दनिया से गालनिस कर देंगे कि रहेंगे कितना अच्छा लग रहा है खीरे का रहता है आप इसे आरलो की सुपी सब्जी के साथ खाईए इस रहते के साथ बहुत टेस्टी लगती है इसी तरह आप भी बनाईए खीरे का रहता प्लीज मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब और बैल आक कम प्रिकाशन दौनवाना ना गूनिह रहते हैं अच्छा को